एवरीवन, कैसे हो आप सभी? मैंने ना बोला था ना कि मेरी जो दिन की तीन वीडियो है, मैं एक दिन पहले शूट कर लिया करूँगी, एडिटिंग भी एक ही दिन पहले कर लिया करूँगी और उसको अगले दिन भेज दिया करूँगी। और मैं ना काफ़ी हद तक इस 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 काम में सफल भी हो गई थी। लेकिन कल एक ए मेरा ख़राब दिन था, मैं टेंशन में आ गई और मैंने लाइव पे लाइव करी, मैंने कुछ भी वीडियो शूट नहीं करा और वहीं पर ही आके अटक गई। आज मेरी जो ये तीसरी वीडियो है ना, ये शाम को मैंने शूट करी है और आज शाम रात तक जाएगी। मतलब वही जो मतलब सोचा था ना कि एक दिन पहले मतलब बना के रख लिया करूँगी, उसके बाद भेजा करूँगी, वो नहीं हो पाया। तो मुझे समझ में आ गया कि कुछ ना कुछ सिचुएशन लाइफ की ऐसी लगी रहेगी ज़िंदगी में, अगर टेंशन आ गई और एक दिन भी आपने काम नहीं किया तो वो आपके नुकसान में चला जाता है। तो अब अब मैंने अपना दिल पक्का कर लिया है कि चाहे कुछ भी होता रहे, कोई मुझे कोई कुछ भी बात हो, देखो घर परिवार में सौ बातें होती हैं, पर अगर वो बातों को आप दिल पे लेके जाओगे, टेंशन लोगे ना, तो उससे क्या होता है कि आपका काम प्रोफेशनल लाइफ पे बहुत असर पड़ता है, आपकी पर्सनल लाइफ का। क्योंकि आप वो जो स्ट्रेस होता है ना, क्योंकि कई लोग होते हैं लाइफ में कुछ भी टेंशन होती रहे, वो काम करते रहते हैं। मैं भी उन्हीं में से हूँ, मैं भी काम करती रहती हूँ ज़िंदगी में, चाहे कितने भी उतार चढ़ाव आए, कुछ भी हो, लेकिन मैं अपना काम ज़रूर करती हूँ। लेकिन फिर भी ना कहीं ना कहीं थोड़ा सा हो जाता है, आप समझ ही सकते हो, जहाँ आप अपना हंड्रेड परसेंट देते हो वो नहीं दे पाते हो। तो मैंने मुल्तानी मिट्टी लगाई थी चेहरे पर, क्योंकि गर्मी इतनी ज़्यादा हो गई है और मुल्तानी मिट्टी ना ठंडी होती है, पर वो इतनी गर्म थी ना जब मैंने चेहरे पे लगाई और उसमें से अजीब सी स्मेल आ रही थी और एक्सपायर नहीं थी वो, गर्मी की वजह से हो गई थी ऐसी। तो मैं फ्रिज में रखूँगी ना थोड़ी सी देर, फिर वो ठंडी ठंडी सही हो जाएगी। तो अब मैं थोड़ा सा अपना भी खुद का ध्यान रखना चाहती हूँ। और ये देखो बेड तो मेरा ऐसा है, वीडियो में ही मैं तीन बार झाड़ती हुई नज़र आ जाऊँगी, पूरा दिन इस बिस्तरे को झाड़ती रहती हूँ। कई बार सोचती हूँ कि मैंने जैसे ये घर लिए, चलो ठीक है छोटे से हैं, अगर एक कमरा और फालतू होता ना इस घर में तो मेरा बहुत काम आसान हो जाता, क्योंकि मुझे मेरे काम के लिए भी एक एक्स्ट्रा रूम मिल जाता। कई बार अब सोचती हूँ, जैसे कभी सोचती हूँ ना जैसे अब मैं कि थोड़ी जगह और जगह फालतू होती तो कितना अच्छा था। तो यही होता है, देखो अगर आप ज़मीन लेके घर बनाते हो ना तो आपको घर छोटा लगता है, तो आप ऊपर दो कमरे और डाल लेते हो, पर यहाँ फ्लैट में तो जितनी जगह मिल गई उतनी मिल गई, उसको आप ना तो घर बढ़ा सकते तो वो तो उतनी ही रहनी है। तो इसीलिए चलो कोई बात नहीं, जितना है जो है उसी में ही गुजारा करना है, उसी में ही हमें संतुष्ट होना है। तो ये देखो कभी ब्रश करती हूँ, कभी मुँह धोती हूँ, इस तरीके से चेहरा भी साफ़ करती हूँ। और आज मुझे अच्छा लगा क्योंकि मैं जो कपड़े पहनने पहन के खुश हूँ ना, वो कपड़े आज मैंने पहने, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है। अभी इस टाइम इतनी ज़्यादा गर्मी है ना, कभी चौवालीस डिग्री टेम्परेचर हो जाता है, कभी छियालीस डिग्री हो जाता है। और इतनी गर्मी में ना मैं इतनी परेशान हो रही थी इतने टाइम दिनों से कि मैं ना पजामे पहन रही थी, वो भी पूरे फिटिंग वाले, या मतलब ऐसे थे गर्मी इतनी लगती थी ना, उनमें सुहाते नहीं थे। मैं बस इंतज़ार कर रही होती थी कि कब मेरा वीडियो बंद होए और मैं कब जाके अपने शॉर्ट्स पहनूँ। तो, तो क्योंकि मैं रात को तो सोते हुए शॉर्ट्स ही पहनती थी। तो बट मैंने अब से डिसाइड कर लिया है कि मैं कैमरे के सामने भी शॉर्ट्स पहन लिया करूँगी, क्योंकि मैं कंफर्टेबल हूँ। एक टाइम पे मैं नहीं थी कंफर्टेबल, लेकिन अब मैं हूँ, क्योंकि अब मुझे इतना कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि मुझे अगर पसंद है तो मैं अब मैं अपनी पसंद के कपड़े पहनना शुरू कर दिया है मैंने। जो मुझे अच्छा लगता है ना, मैं वो पहनूँगी। और मुझे ना मतलब इस तरीके की मॉडर्न ड्रेसेस मैं आपको बता ही दिया, मुझे बहुत अच्छी लगती हैं पहनना, क्योंकि मैं ना शुरू से ही एक्ट्रेस हीरोइनों को कॉपी करती हूँ। <laughs> मुझे बहुत ऐसे मैं देखती रहती हूँ उनको बड़े ध्यान से, वो क्या पहन रही हैं, वो क्या ड्रेस पहनती हैं। तो मैं बहुत मतलब ऐसे लगता था कि मैं भी ऐसे ही कुछ पहनूँ, मैं भी ट्राई करूँ। होता ही है, देखो हम सब में ही होता है। अगर मैं ये कहूँ ना कि देखो इस तरीके के कपड़े पहनना मुझे पसंद है, तो ऐसा नहीं है, सबको ही पसंद होता है। हर लड़की का कहीं ना कहीं होता ही है कि उसे अच्छा लगता है इस तरीके के कपड़े। तो यहाँ मैं विहान को दाल चावल खिला रही थी। देखो चावल थे, मूंग की दाल बना दी थी, उसमें मैंने घी ऐड किया था, थोड़ा सा नमक। और मैं अपना खाने का बताऊँ तो अभी सुबह के शाम बज चुके हैं, शाम का I think साढ़े छः छः सवा छः बज छः तो बज ही चुके हैं। तो छः बजे का टाइम हो चुका है और मैंने सुबह से क्या खाया है, मैंने थोड़ी सी कोका कोला पी थी, थोड़ी सी मैंने वो पी थी, क्या कहते हैं, मैंने आधा से आधा गिलास करीबन कोका कोला पी है मैंने आज, थोड़ी थोड़ी करके पी है, थोड़ी सी सुबह, थोड़ी सी दिन में, थोड़ी सी शाम को ऐसे। इसके अलावा मैंने थोड़े से दही चावल सुबह खाए थे, हम्म, सुबह खाए थे पाँच छः चम्मच। उसके बाद मैंने क्या खाया है, मैंने कुछ भी नहीं खाया है। <laughs> हाँ मैंने हाँ मेरे को नहीं, दो चार लीची खाई थी बस, कुछ भी नहीं खाया क्योंकि मैं काम में ही इतनी बिज़ी थी आज, मेरे को टाइम नहीं मिलता। मेरे साथ ऐसे ही होता है, मैं खाना खाने का ना मुझे समय ही नहीं मिलता है। मैं सोचती रहती हूँ कि मैं खाना खाऊँ खाऊँ खाऊँ, तो यही चीज़ मेरे साथ रहती है कि अब देखो ना दाल उबाल के रख दी, उसमें को विहान को तो खिला दिया, अब मैं अपने लिए छोंक लगाऊंगी, अब मैं रात को फ्री होंगी तो मैं रात को खाऊंगी, क्योंकि अभी भी मैं सोच रही हूँ कि एक बार ये वीडियो भेजने के बाद एक बार बाज़ार चली जाऊँ। मैं सोच रही हूँ क्योंकि मेरे को आप लोग कहते हो कि आईब्रोज़ बनवा लो, कई दिन हो गए रोज़ मैं भी सोचती हूँ कि मैं बनवाऊँ बनवाऊँ, मैं सोच रही हूँ अपनी आईब्रोज़ भी बनवा लूँ, तो मैं सोच रही हूँ बाद में आके खा लूँगी खाना, तो को, कोई नहीं, कौन सा भागा जा रहा है। तो इस तरीके से ना मेरा खाना ऐसे ही रहता है। और फिर अब मुझे समझ में आ रहा है मैं टाइम पे खाना नहीं खाती हूँ ना, इसीलिए मैं फिर वही मैगी सैगी इस तरीके की चीज़ें खा की तरफ मेरा मन करता है। और पूरा दिन आप खाओगे नहीं, फिर एकदम से फिर होता है। तो कोई बात नहीं, अभी मैं यहाँ से भी थोड़ा सा ना मैं चेक कर रही थी, एक्चुअली मुझे था कि एक दो चूहे मैंने आपको बताए मेरे घर में आ चुके हैं, बेड के नीचे घूमते रहते हैं, दो चूहे हैं और वो आए भी अभी ही कुछ दिन पहले हैं। अभी मेरे को मैंने मेरे को टाइम नहीं मिल रहा, मैं रोज़ सोचती हूँ मैं पिंजरा लगाऊँ पिंजरा लगाऊँ, लेकिन मैं फिर ऐसे ही दिमाग से निकल जाता है। तो बस मैं सोच रही हूँ आज लगा दूँगी पिंजरा हो होपफुली। तो पिंजरा लगाने के बाद तो टेंशन ही नहीं है। मैं मतलब घर में मेरे ऐसे रहता था कि चूहे आगे मैं फटाफट भगा देती थी पिंजरा लगा के, तो अभी लगाने का अब लगा दूंगी आज तो निकल जाएंगे। तो मैं यहाँ अपना ना ये सोफ़ा चेक कर रही थी, मुझे लगा कहीं ये सोफ़ा ना ख़राब कर दिया हो, मैं फटाफट भगाऊंगी चूहों को, क्योंकि पिछली बार याद है आपको चूहों ने मेरा बहुत नुकसान कर दिया था।
तो इनको साथ के साथ भगा दो तो बढ़िया है। एक्चुअली हमारे यहाँ पे क्या है ना, फ्लैट है और यहाँ पे फ्लैट ना छोटे छोटे फ्लैट हैं, ऊपर नीचे दाएँ बाएँ हर जगह फ्लैट है। तो इससे क्या होता है ना, देखो चूहे हो जाते हैं क्योंकि ना जैसे किसी और घर में होंगे वो इधर से इधर आ जाते हैं। अब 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 होता है देखो, और चूहे तो हो ही जाते हैं घरों में, आप जानते ही हो। तो बस मैं बस दवाई नहीं देना चाहती है, चाहती मैं चाहती हूँ कि मैं ऐसे पिंजरा लेके ही भगा दूँ इनको। और यहाँ देखो मैं सोफ़ा झाड़ रही थी और ये देखो ये मेरे मैले कपड़े हैं, बास्केट मैंने भर रखी है मैले कपड़ों की, ये मेरे को धोनी है। देखते हैं जैसे ही समय लगेगा तो मैं सारा काम करूँगी। और यहाँ पे देखो यहाँ पे बैठे थे एक दो दिन चूहे, तो बट इनको भी मैं यहाँ से देखो यहाँ पे सोफ़े को मैंने अच्छे से झाड़ दिया था, तो यहाँ इस जगह पे भी मैंने अच्छे से कर दिया। मैंने कहा बाहर का थोड़ा एरिया थोड़ा सा भी सफाई कर देती हूँ, मेरा हाथ में ऐसे ही रहता है। अगर मैं बाहर या तो मैं बाहर के काम निपटा रही होती हूँ या फिर घर पे आके मैं बस अपना घर का झाड़ू ये सब काम निपटा रही होती हूँ, कर रही होती हूँ। आपके अभी टिफ़िन सर्विस को लेके भी क्वेश्चंस आ रहे हैं कि आपने शुरू कर दिया, तो देखिए अभी मेरा लगेगा टाइम, कुछ दिन और लगेंगे। मतलब थोड़ा सा मैं ना घर मैनेज कर लूँ पहले अच्छे से, थोड़ा सा मतलब सब कुछ अच्छे से मैनेज हो जाए। देखो मैं चाहती हूँ कि मेरा घर पूरा टिप टॉप सेट हो जाए, मेरा कोई भी काम पेंडिंग ना हो, मैं सारे काम पहले निपटाना चाहती हूँ, घर को अच्छे से शुद्ध करके साफ़ सफाई करना चाहती हूँ, फिर थोड़ी सी पूजा पाठ करके उसके बाद अपना भगवान का नाम लेके फिर मैं अपना ये काम शुरू करूँगी टिफ़िन सर्विस का। तो उसके लिए मतलब कुछ जो भी हैं मतलब फॉर्मेलिटीज़ मैं पूरी कर लूँगी। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से ये मिक्सी वगैरह है सामान है, मैंने इधर साइड में रख रखा है, तो इसको भी सेट करना है थोड़ा सा। तो यहाँ पे भी मैं थोड़ा सा झाड़ू लगा देती हूँ, झाड़ू भी लगाऊंगी मैं, साफ़ सफाई क्योंकि करनी भी ज़रूरी है। अभी विहान का एक्चुअली पता है क्या हो रहा है, अभी ये महीना तो बड़ा विहान क्योंकि अभी स्कूल चला जाता था ना, तो मुझे चार घंटे मिल जाते थे घर पे अपना, मतलब कुछ भी अपने अपने आप के लिए या अपना फटाफट बिना मतलब कर लेती थी काम। फिर विहान दो घंटे ट्यूशन चला जाता था, तो छः घंटे विहान बाहर रहता था और उसके बाद फिर थक जाता था तो समय से सो भी जाता था और अपना मुझे बहुत अपने लिए भी टाइम मिल जाता था। बट अभी क्या है ना, विहान की समर वेकेशन चल रही है तो पूरा टाइम घर पे ही होता है, तो वो काम ना पता है फैल बहुत जाता है। अब बच्चे के साथ ना बहुत ज़्यादा वो हो जाता है कि कुछ भी मतलब होता है ना घर को मैनेज करना, तो इस चक्कर में भी मेरा बहुत समय जा रहा है, लेकिन मैं करना है मुझे स्टार्ट। अब वैसे मैं जिम भी जाना मैं शुरू कर दिया है, मैं कहा मैं थोड़ा थोड़ा करके वज़न भी कम कर लूँगी जितना भी बढ़ा है, क्योंकि गर्मियों में तो वज़न कम हो जाता है, सर्दियों में तो फिर होता ही नहीं है। आप कितना भी कह लो कि सर्दियों में करेंगे नहीं होता, मैंने देख लिया, क्योंकि ठंड में ना मतलब जिम तक भी नहीं जाया जाता, इतनी सर्दियाँ हो जाती हैं, मेरे को खुद पता है ना, सर्दियों में ठंड जब इतनी ज़्यादा हो जाती है तो क्योंकि मैं अकेले तो आप जा सकते हो, बट छोटा बच्चा आपके साथ हो तो आपको दस चीज़ें सोच के चलना पड़ता है। तो अभी मेरे को लगता है कि ये सही समय है, अपना जिम भी करेंगे, एक्सरसाइज। मेरे पास जूते नहीं है यार जिम के, मैं क्या करूँ, लेकिन अच्छे जूते नहीं हैं ढंग के हो ना, कुछ मतलब स्पोर्ट्स शूज़ हो ब्रांडेड वाले अच्छे वाले, मतलब तीन चार हज़ार रुपये के अच्छे हों जो आते हों, वो वाले शूज़ नहीं है मेरे पास, बिल्कुल ही होते नहीं चार सौ पाँच सौ रुपये वाले जूते हैं और वो बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं, उनका कुछ वो नहीं है, बढ़िया वाले शूज़ नहीं है। और मैं ख़रीद सकती थी, ऐसी बात नहीं है, मैंने बस लिए नहीं अभी तक।
और अब मेरे पास अभी फ़िलहाल इस महीने बजट भी नहीं है, अभी एक, एक दो महीने और देखते हैं कब तक कब तक टाइम लगेगा। बस वो मेरे को लगता है, मैं जिम जाती हूँ ना तो मुझे लगता है कि मेरे पास अच्छे शूज़ नहीं है इस टाइम, बट चलो जो भी है वही पहन लेंगे। शूज़ तो ऐसे ही हैं, ज़्यादा ख़ास नहीं है। तो यहाँ पे देखिए इधर भी मैंने अंदर से थोड़ा साफ़ अच्छे से कर दिया था। उसके बाद ये देखो मैं बाहर का जो एरिया है यहाँ से वो भी अच्छे से झाड़ू लगा रही हूँ। ये देखो मिट्टी कितनी निकली, क्योंकि अभी ना क्या है धूल मिट्टी वाला सीज़न है, कभी तो बारिश का मौसम हो जाता है, कभी इतनी तेज़ गर्मी होती है, और धूल तो हमारे हरियाणा में तो बहुत धूल मिट्टी होती है, क्योंकि ये राजस्थान के नज़दीक लगता है ये जो हिसार है ना, और यहाँ रेतीला एरिया है हमारा हिसार का, यहाँ मिट्टी भी रेती रेती वाली होती है थोड़ी सी। तो यहाँ पे देखो ना कितनी मिट्टी मिट्टी सी है सारा, मैंने कहा थोड़ा सा ये निकाल दूँ। अंदर की सफाई की टेंशन नहीं है, अंदर की तो मैं आराम से कर लूँगी, थोड़ी देर शाम को भी कर लूँगी थोड़ी थोड़ी करके, जब जैसे मुझे टाइम लगेगा। अपना घर का काम है वो तो रूटीन काम है, हम लोग करेंगे ही, अपना घर तो सबको ही साफ़ सुथरा अच्छा लगता है।
हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी। एक्चुअली आप लोगों के काफ़ी सारे कमेंट्स आ रहे हैं कि आपकी आईब्रोज बनवा लीजिए, काफ़ी टाइम हो गया। मेरे को ना पहले तो पता है क्या था, मेरे पास कभी इस तरीके के कमेंट्स नहीं आते थे। मैंने दो साल आईब्रोज नहीं बनवाई। मेरे चैनल पे आप मुझे देखोगे ना, नहीं बल्कि कभी बनवाई नहीं, मुश्किल से दो या तीन बार पूरे साढ़े तीन साल के अपने यूट्यूब कैरियर में मैंने मुश्किल से तीन बार आईब्रोज बनवाई होंगी। बट मेरे पास इस तरीके के कमेंट्स नहीं आते थे क्योंकि आपको देखने की आदत थी मुझे ऐसे ही, बट अब नहीं है, क्योंकि अभी मैंने लास्ट टाइम जब आज से दो महीने पहले आईब्रोज बनवा ली पार्लर जाके, और मैं अच्छी लग रहा था, मतलब आप लोगों ने खुद कमेंट्स किए कि अब आप अच्छे लग रहे हो, और अब आपकी आदत नहीं रही मुझे इस तरीके से बिना मतलब आईब्रोज की शेप बनवाए देखने की, तो अब तो मुझे बनवानी पड़ेगी। अब तो रोज़ कमेंट्स आ रहे हैं मेरी वीडियोज़ के नीचे, आईब्रोज बनवा लो, आईब्रोज बनवा लो। मैं कहा फटाफट इस वीडियो की एंडिंग कर दी, एडिटिंग कर दी, वीडियो एक्सपोर्ट पे लगा दूंगी, फटाफट आके भेज दूंगी रात को। मैं जाती हूँ पार्लर, ठीक है, अपना एक छोटा सा मेकओवर करते हैं, ठीक है जी। और बाय बाय, टेक केयर। आप सभी के सभी कमेंट्स सवालों के जवाब दूंगी, कमेंट्स में आप लोग पूछ लीजिएगा। Bye bye, take care, lots of love.